टोटल अगर आप कहें कि सेल्स मैं जनरेट कर चुका हूँ तो वो वन मिलियन प्लस सेल्स हैं। इस वक्त जो मार्केट प्लेसेस में मैं काम कर रहा हूँ वो यूके, यूएस और कनाडा मार्केट है। फ्रॉम ए टू जेड अल्हम्दुलिल्लाह I have launched thirty plus brands in five countries UK, USA, Australia and Canada. मेरा टिकटॉक शॉप का भी एक्सपीरियंस है। जब से टिकटॉक शॉप आई है उसके अंदर हम जो है वो पिछले साल से वर्किंग कर रहे हैं यूके और यूएसए के अंदर और बहुत ज़्यादा चार्म है, बहुत ज़्यादा स्पेस है टिकटॉक शॉप के अंदर।
जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रामन ज़रा है। तो आज हम एक कोई पॉडकास्ट लेकर आ चुके हैं। तो आज हमारे साथ एक बहुत स्पेशल गेस्ट है इब्राहिम भाई। तो इब्राहिम भाई जो है वो अभी Amazon के ऊपर काम कर रहे हैं, तो वो अभी टिकटॉक शॉप के ऊपर भी काम कर रहे हैं। तो चलिए हम उनसे उनकी जर्नी के बारे में पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
इब्राहिम भाई, काइंडली आप अपना एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन दे दें।
Uh, my name is Ibrahim Tariq and I am doing Amazon private label and TikTok shop services from last two years. और इसमें हम प्रॉपरली जो काम करते हैं वो प्राइवेट लेबल के ऊपर करते हैं। फ्रॉम ए टू जेड अल्हम्दुलिल्लाह I have launched thirty plus brands in five countries UK, USA, Australia and Canada and UAE as well as. और इसमें जो आज टोटल अगर आप कहें कि सेल्स मैं जनरेट कर चुका हूँ तो वो वन मिलियन प्लस सेल्स हैं। और अगर आप एडवर्टाइजमेंट के ऊपर बात करें कि how much I have spend on PPC on different accounts, so around one lakh plus dollars I have spent on with maximum 30% ACOS and uh, return on investment on all of their this 20 to 50% return on investment है हमारे पूरे मॉडल के ऊपर।
जी।
और इस पूरी जर्नी के अंदर and now I am working with a US firm and we are working from live from five countries and इस वक्त जो मार्केट प्लेसेस में मैं काम कर रहा हूँ वो यूके, यूएस और कनाडा मार्केट है।
जी।
इसके अलावा अगर आप बात करें तो हम मैं मेरा टिकटॉक शॉप का भी एक्सपीरियंस है। जब से टिकटॉक शॉप आई है उसके अंदर हम जो है वो पिछले साल से वर्किंग कर रहे हैं यूके और यूएसए के अंदर। It's a very groom product, मतलब ग्रूम प्लेटफॉर्म एक आया है जो Amazon, ईबे, इट्से, वॉलमार्ट को देखकर अपने प्लेटफॉर्म को अपने प्लेटफॉर्म को जो है वो बना रहे हैं।
जी।
और बहुत ज़्यादा चार्म है, बहुत ज़्यादा स्पेस है टिकटॉक शॉप के अंदर। और इस वक्त टिकटॉक शॉप के अंदर बहुत सारे ब्रांड्स कामयाब भी हुए हैं और बहुत सारे ब्रांड्स फेलियर्स पर भी आए हैं।
Amazon के अंदर कौन कौन से बिजनेस मॉडल्स होते हैं?
Amazon के अंदर private label, Amazon wholesale and Amazon online arbitrage होता है। Amazon प्राइवेट लेबल में ये होता है कि you are the brand owner and you have the complete authorization. आप जो है वो ज़ीरो से लेकर एंड तक जो है वो अपने ब्रांड को जो है वो बनाते हैं, अपने ब्रांड के साथ जो है वो आप इस्टेब्लिश करते हैं चीज़ों को। होलसेल में ये होता है कि जिस तरह गार्नियर है, ओलिवर है, कोलगेट है, इस तरह के जितने भी डिफरेंट ब्रांड्स हैं, आप उनके साथ जो है वो लिस्टिंग को उनसे लेटर ऑफ ऑथराइजेशन लेते हैं और उनसे लेटर ऑफ ऑथराइजेशन लेने के बाद वो आपको ये अलाउ करते हैं कि आप उनके Amazon लिस्टिंग के साथ आप मीटू करके जो है वो सेल आउट कर सकते हैं।
जी।
थर्ड आ जाता है ऑनलाइन आर्बिट्राज। ऑनलाइन आर्बिट्राज में ये होता है कि आप आप ब्रांड से इजाज़त नहीं लेते, बग़ैर परमिशन के आप उनकी लिस्टिंग के साथ मीटू करते हैं और जो है वो आप अपनी इन्वेंट्री किसी थर्ड पार्टी से उठाकर जो है वो बेचते हैं। और अगर आप इसमें बात करें कि तीनों में सबसे ज़्यादा रिस्की मॉडल कौन सा है, तो सबसे ज़्यादा रिस्की मॉडल है आपका ऑनलाइन आर्बिट्राज। किसी भी वक्त आपका अकाउंट डीएक्टिवेशन पर जा सकता है क्योंकि आप ब्रांड से अथोराइजेशन लेकर काम नहीं कर रहे होते।
जी।
नंबर टू आ जाता है Amazon होलसेल। Amazon होलसेल पर यह होता है कि आप ब्रांड से इजाज़त लेकर तो काम करते हैं, समटाइम आपकी इनवॉइसेस ओरिजिनल ब्रांड की इनवॉइसेस भी Amazon एक्सेप्ट नहीं करता। सो, ये दो मॉडल सब नंबर वन पे जो है वो ऑनलाइन आर्बिट्राज सबसे ज़्यादा रिस्की होता है, नंबर टू पे जो है वो आपका होलसेल रिस्की होता है, नंबर थ्री पे आपका मिनिमम जो है वो रिस्क जो है वो आपका प्राइवेट लेबल के अंदर होता है।
जी।
प्राइवेट लेबल में आपको कोई भी बंदा उड़ा नहीं सकता, उड़ा इसलिए नहीं सकता क्योंकि आप you are the brand owner, ठीक है, आपको कोई वायलेशन फेस नहीं करनी पड़ती इस तरह की कोई और ब्रांड आके कहे कि आप जो है वो मेरी प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं या मेरी चीज़ें सेल कर रहे हैं।
जी।
और दूसरी बात यह है कि पीएल के अंदर शुरू में तो आपको पैसा लगता है, जो लोग करते हैं, जो लोग कहते हैं कि यार पीएल तो बहुत ज़्यादा बड़ी इन्वेस्टमेंट माँगता है, लेकिन आगे चलकर प्राइवेट लेबल आपका जिस तरह अगर आप कहें कि आज कोलगेट है, आज यूटोपिया एक ब्रांड है, तो आप अगर ये कहें कि इन ब्रांड्स को, इन ब्रांड्स ने आज से पाँच साल, छः साल, सात साल पहले प्राइवेट लेबल ही स्टार्ट किया था, तो आज ये मार्केट के सबसे बड़े ब्रांड्स बन के बैठे हुए हैं। तो इसलिए जब आप पीएल आज आपका स्पेंड होगा, कल आप जो है वो उस फील्ड, उस कैटेगरी के अंदर, उस प्रोडक्ट के ऊपर आप रैंक हो जाएंगे और उस प्रोडक्ट के ऊपर आप फिर उसको विन करेंगे और वहाँ से आपका उतना ही रेट आर ओ आई जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा।
आप अभी आपने कहा मीटू का लफ्ज़, तो ये मीटू क्या होता है Amazon के अंदर?
जी, मीटू ये होता है कि आप उसी के एसिन के साथ जो है वो अपनी लिस्टिंग को क्रिएट कर लेते हैं और उस ब्रांड के साथ अपनी आपकी इंडिपेंडेंट लिस्टिंग नहीं होती, आप उस ब्रांड से लेटर ऑफ ऑथराइजेशन लेते हैं और आप जो है वो उसके साथ लिस्टिंग को जो है वो मर्ज करके आप उसके बाय बॉक्स में से जो है वो कुछ हिस्सा लेते हैं और वो ऑर्डर्स लेते रहते हैं।
तो टिकटॉक शॉप क्या पाकिस्तान में अभी अवेलेबल है या वो किसी स्पेसिफिक कंट्रीज़ में ही अवेलेबल होता है?
टिकटॉक शॉप इस वक्त यूके, यूएसए और दीगर कुछ कंट्रीज़ के अंदर अवेलेबल है, पाकिस्तान के अंदर अवेलेबल नहीं है। अलबत्ता ये कि आप पाकिस्तान से उसको मैनेज कर सकते हैं। आप उन जिस तरह Amazon पाकिस्तान में नहीं है, आप Amazon को पाकिस्तान से बैठकर चाइल्ड एक्सेस लेकर मैनेज कर सकते हैं। इसी तरह आप टिकटॉक शॉप को पाकिस्तान से मैनेज कर सकते हैं।
मतलब आप भी इसी तरह करते हैं?
जी, हम भी इसी तरह करते हैं।
तो आपको क्या लगता है कि Amazon में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है या टिकटॉक शॉप के अंदर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है?
ज़्यादा इन्वेस्टमेंट Amazon के अंदर रिक्वायर्ड है। टिकटॉक शॉप के अंदर इस वक्त जो है वो वाइट लेबल का काम ग्रोम कर रहा है। डीएस का काम जो है, डीएस के ऊपर टिकटॉक शॉप इस वक्त अपने अकाउंट्स उड़ा रहा है टिकटॉक सेलर्स के, बिकॉज ऑफ दैट के brands are on TikTok shop.
जी।
आज से छः महीने पहले तक आपका जैक लग जाता था और आप जो है वो टिकटॉक शॉप के ऊपर चला लेते थे चीज़ों को, लेकिन राइट नाउ आप टिकटॉक शॉप के ऊपर सिर्फ अपनी वाइट लेबलिंग करके जो है वो कम कर सकते।
जी। तो सबसे ज़्यादा मतलब टफ क्या है? अ, मतलब ये टिकटॉक शॉप के काफ़ी ज़्यादा सुनते हैं कि वो ऑनलाइन आके मतलब अपनी प्रोडक्ट की कंफर्मेशन करवाते हैं, तो उस तरह ड्रॉप शिपिंग पॉसिबल नहीं है उस पर।
ड्रॉप शिपिंग पॉसिबल नहीं है। ड्रॉप शिपिंग पे आपको जो ओरिजिनल सेलर होता है उस ब्रांड का, वो आपको स्ट्राइक मारता है और टिकटॉक आपकी टिकटॉक शॉप डीएक्टिवेट कर देता है।
जी।
It's a totally risky model. आप उसकी बुनियाद पर आप अपना वाइट लेबल लॉन्च कर सकते हैं। थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट में आप वो इन्वेंट्री मंगवाएं, उसकी जो है वो री रीपैकेजिंग करें, ठीक है, रीपैकेजिंग करके आप उसको अपने ब्रांड नेम के साथ बेचें।
जी।
If you are going with successfully on this on that product, और देन आप उसकी जो है वो पीएल लॉन्च करें।
तो पाकिस्तान में बैठा है अगर कोई बंदा टिकटॉक शॉप या टिकटॉक के ऊपर अपना एक बिजनेस करना चाहता है तो वो किस तरह कर सकता है?
अच्छा, इसमें जो आज से कुछ छः महीने सात महीने पहले टिल जनवरी तक Amazon और टिकटॉक टिल जनवरी तक टिकटॉक शॉप पाकिस्तान से आप पाकिस्तानी पासपोर्ट के ऊपर आपको जो है वो आपकी एलटीडी की बुनियाद पर बिजनेस अकाउंट क्रिएट करने की इजाज़त दे रहा था।
जी।
लेकिन after that the January their robots system is not approving the Pakistani passport, और उसमें अगर आपका कोई यूएस में अवेलेबल है तो उसमें आप यूएस यूएस पासपोर्ट के ऊपर आप जो है वो टिकटॉक शॉप क्रिएट कर सकते हैं विथ विथ बिजनेस, और आप उसको इंडिविजुअल भी कर सकते हैं।
जी।
उसके लिए आपके पास यूएस नेशनल नंबर होता है, वो चाहिए होता है।
जी।
अगर आपका वो है तो आपके अकाउंट की ग्रूमिंग आप बहुत ज़्यादा हो जाती है और उसमें उसका एक बहुत बड़ा एज आपको मिलता है। और इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही है कि आपके पास टिकटॉक शॉप का अकाउंट यूएसए या यूके का बंदा होना चाहिए, कोई आपका रिलेटिव, कोई आपका कज़न, कोई आपका भाई, चाचू, मामू, उसकी बुनियाद पर आप जो है वो टिकटॉक शॉप क्रिएट कर सकते हैं और वहाँ से फिर उसको जो है वो आप चाइल्ड एक्सेस उसकी अपने अकाउंट पर लेकर पाकिस्तान से आप उसको उसके ऊपर काम कर सकते हैं।
जी। जी। मतलब आप उस तरह नहीं करते हैं आरडीपी या वीपीएस, वीपीएन के थ्रू?
आरडीपी और वीपीएस, वीपीएन के थ्रू जब आपकी आरडीपी एक्सपायर हो जाती है या वीपीएस हो जाता है तो आप एक्सपायर आप जो है टोटली रिस्क के ऊपर आ जाते हैं, ठीक है। और जब आपकी आईपी चेंज होती है बार बार तो आपसे वो पूछता है। और टिकटॉक शॉप जब आपकी सेल्स अच्छी इंक्रीज़ होना शुरू हो जाती हैं तो वो आपसे डॉक्यूमेंटेशन भी रिक्वायर्ड करते हैं। तो आफ्टर that जब आपके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं होती, आपने फ़ेक बनाई हुई होती है, तो आपकी जो मेहनत होती है उस टिकटॉक शॉप के ऊपर फ्रॉम ज़ीरो टू स्क्रैच से जो आपने उसके ऊपर काम किया है, जितना प्रॉफिट लिस्टिंग को आपने रैंक किया है, वो आपकी फिर फजूल हो जाती है और फिर आप जो है वो बहुत बड़ा लॉस कर बैठते हैं।
जी।
तो इसीलिए लीगल वे ही इसका यही है कि आप यूएस और यूके नेशनल बंदे से जो है वो आप अपनी टिकटॉक शॉप क्रिएट करें, एज अ पार्टनर उसको रख लें या उसकी इन्वेस्टमेंट के ऊपर आप उसको सर्विसेज दे दें, तो आप जो है वो इजीली पाकिस्तान से काम कर सकते हैं टिकटॉक शॉप के ऊपर।
जी।
It's have a very potential. TikTok shop के अंदर इस इस वक्त बहुत पोटेंशियल मौजूद है।